आपका मेरे चैनल MyKitchenGarden में स्वागत है। आप वीडियो लास्ट तक देखें। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी दबाना भी न भूलें। मैं नर्सरी से लाया हूँ आड़ू का पौधा। आड़ू पड़ोसी देश चाइना का मूल प्रजाति है। यह पौधा ग्राफ्टेड शेरे पंजाब प्रजाति का है। उत्तरी भारत में आड़ू की खेती ज़्यादा की जाती है। आमतौर पर यहाँ पर दो प्रजातियाँ ज़्यादा पाई जाती हैं, शेरे पंजाब और प्रभात। ज़्यादा पैदावार के लिए बलुई दोमट मिट्टी की ज़रूरत होती है। मिट्टी का पीएच 5.8 से 6.8 होना चाहिए। खाद सड़ा गोबर सबसे अच्छा है। साथियों, ग्राफ्टेड पौधा ज़्यादा ऊंचा नहीं होता और इसका फैलाव भी कम होता है और फ्रूटिंग जल्दी हो जाती है। आड़ू के पौधे को आप अपने छत में, बड़े कंटेनर में या कटे हुए ड्रम में भी लगा सकते हैं। यानी जड़ों को फैलने के लिए जगह होनी चाहिए।
लगाते रहो ना मिट्टी दिखा बड़ी बड़ी
छोटे गमले में न लगाएं तो अच्छा रहेगा। मैं इस पौधे को ज़मीन पर अपने गार्डन में ही ट्रांसप्लांट करता हूँ। मैंने 10 दिन पहले 2 फीट बाय 2 फीट का गड्ढा खोदा था। इसमें आधा गोबर की खाद डाल रखी है पहले से और एक बार स्प्रे पंप से दीमक की दवा का छिड़काव भी किया है। पौधे को गड्ढे में डालने से पहले ब्लेड से जड़ के बाहर के प्लास्टिक को काट रहा हूँ। देखिए जड़ें अच्छी निकली हैं। ग्राफ्ट की जगह पर भी टेप लगी है, इसको भी निकाल रहा हूँ। पौधे को गड्ढे में डालकर नाप कर देखा तो लेवल ठीक है। अब मैं पौधे को सीधा करके पौधे के चारों तरफ गोबर डाल रहा हूँ। फिर एक बार दीमक की दवा का दोबारा छिड़काव करता हूँ। अब मैं गड्ढे को पूरा मिट्टी से भरकर दोनों हाथों से दबा रहा हूँ। इसके दो फायदे हैं। पहला, पौधा पानी डालते समय और हवा से नहीं गिरता है। दूसरा, अंदर की हवा भी पूरी की पूरी बाहर निकल जाती है। लास्ट में धीरे-धीरे पानी दे रहा हूँ। अगर बारिश हो रही है तो पानी देने की ज़रूरत नहीं है।
साथियों, आड़ू एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर फल है, वज़न घटाने में मददगार है। यह फल एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने, कैंसर, दिल की बीमारी और एनीमिया जैसी बीमारियों में भी मददगार है। इसमें विटामिन ए और विटामिन सी पाया जाता है। ज़्यादा फाइबर होने से आड़ू का फल पेट को ठीक रखता है और पाचन क्रिया तेज करता है। गर्भवती महिलाओं के लिए भी यह फायदेमंद है। साथियों, मेरा एक सुझाव है कि आप ज़रूर एक आड़ू का पौधा ग्राफ्टेड अच्छी प्रजाति का अपने गार्डन में शामिल करें और जब आड़ू का सीजन आता है तो एक या दो फल रोज़ अपने डाइट में शामिल करें। वीडियो पसंद आया तो जो नए दर्शक हैं, आपसे निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो पुराने साथी हैं वे शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर अपने विचार व्यक्त करें। बाय बाय, जय श्री कृष्णा।